नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल पर आज मैं आपको बताने जा रही हूँ मसाला दूद बनाने की विधी मैंने लिया है दो कब दूद, दो चम्मच, चीनी, केसर, बादाम, पिस्ता और पिसी हुई छोटी लाइची, जैफल और काली मिर्ज जैफल और काली मिर्ज को बहुत कम मत्रा में लेना है, हाँ छोटी लाइची हम चार से छे फलियां डाल सकते हैं मेवे को हमें पिस लेना है, मेवा हमारे स्वास्त के लिए बहुत अवश्यक है, मेवा जहां हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉंग करता है, वही ठंड के दिनों में हमें सर्दी लगने से भी बचाता है सबसे पहले दूद को पैन में डाल कर बॉयल कर लेंगे मसाला दूद स्वादिस्ट होने के साथ साथ पॉस्टिक भी होता है उबलते दूद में चीनी डाल देंगे चीनी आपको अपनी पसंद के अंसार कम्या ज़ादा डालना है केसर और पीस कर रखा हुआ मसाला भी हम दूद में डाल देंगे दो कप दूद में दो चुट्ची के बराबर मसाला साथ ही पीसे हुए मेवे को भी हम इसी समय दूद में डाल देंगे और पांच मिनट तक उबलने देंगे इस मसाला दूद का सेवन सर्दियों में अवश्य करना चाहिए क्योंकि ये हमें सर्दी, खासी और फेफ़णों की जक्रन से बचाता है और हमारे सरीर को स्वस्त और सुरक्षित रखता है मसाला दूद बन कर त्यार है मैं इसे कप में निकाल कर दिखाती हूँ साथ ही से केसर से गानिश कर रही हूँ आप भी अपने घर में मसाला दूद बनाएं खुद भी पिएं, सबको पिलाएं वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें धन्यवाद